किसान साथियों नमस्कार, राम राम, आदाब, सत श्री अकाल। किसान साथियों, आप अच्छे होंगे, ठीक होंगे, भगवान से यही कामना करते हैं, दुआ करते हैं। आप जहाँ भी रहें स्वस्थ रहें, आपके काम में दिन दुगनी रात चुगनी उन्नति हो, हमारी परम पिता परमेश्वर से यही कामना है। किसान साथियों, हमने लगातार एक छोटी सी मुहिम और आपके निवेदन के ऊपर और आपके सहयोग से हम चलाते आ रहे हैं पिछले कुछ दिनों से। उसमें हम जैविक के अंदर किन किन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखें जैविक खेती के अंदर, चाहे हमारी वेजिटेबल हम लगाएं, चाहे हमारी फसलें हम लगाएं, उन पर हम विभिन्न विभिन्न प्रकार की जो भी हमारी जो जानकारी है <clears throat> उसके अनुसार हम बातचीत करते आ रहे हैं। किसान साथियों, आज का जो हमारा विषय है, जैविक विधि से हम आलू की का उत्पादन किस प्रकार से हम लें ताकि हमारा उत्पादन अच्छा हो, किन किन बातों का हम विशेष रूप से ध्यान रखें ताकि हमें किसी तरह की समस्या ना आए। और वो भी हम वेस्ट डीकम्पोजर और वेस्ट डीकम्पोजर के द्वारा निर्मित जो भी हमारे उत्पाद हैं, जैविक उत्पाद जो भी हम बनाते हैं, उनके अनुसार हम आलू की फसल कैसे लगाएं, उस विषय पर हम बातचीत करेंगे। किसान साथियों, सबसे पहले तो मैं आपको आपकी जानकारी के लिए बता देता हूं, जो भी जड़ वाली सब्जियां हैं, जो भी जड़ वाली सब्जियां हैं, जैसे आलू, गाजर, शलगम, जो भी आती हैं आपके एरिया में जो भी होती हैं, अगर उनको जहां भी आप लगाते हैं और वहां पर अगर वेस्ट डीकम्पोजर का आप उपयोग करते हैं तो आपको बेहतरीन परिणाम मिलेगा। उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न यह है कि वेस्ट डीकम्पोजर का उपयोग करने के कारण आपकी ज़मीन, जिस ज़मीन में आप इसका उपयोग करेंगे उस ज़मीन के अंदर मुलायमपन आएगा। और जाहिर सी बात है, अगर ज़मीन मुलायम होगी, ज़मीन हमारी सॉफ्ट होगी, तो जो भी जड़ वाली कोई भी सब्जियां हम लेते हैं उनकी साइज़ में बढ़ोतरी होगी, वज़न में बढ़ोतरी होगी। और आज उसी प्रकार हम आलू के विषय पर बातचीत करेंगे, जो बुआई के समय किन किन बातों का विशेष रूप से हम ध्यान रखें ताकि हमें किसी तरह की कोई भी समस्या ना आए। सबसे पहले हम बात करते हैं कि आलू का समय, आलू का समय अब अक्टूबर माह पाँच अक्टूबर के बाद स्टार्ट हो चुका है। पाँच अक्टूबर के बाद आप कभी भी आलू अक्टूबर माह में लगा सकते हैं, सही और उचित समय है। किस्म की अगर हम बात करें तो अपना अपने एरिया और अपने क्षेत्र के हिसाब से किस्म का चयन आप किसान साथियों स्वयं करें। आपके एरिया में कौन कौन सी किस्में लगाई जाती हैं उन विषय में आप बीज विपणन केंद्र जो भी आपके आसपास हैं या जो भी आलू की खेती काफ़ी सालों से करता है उससे परामर्श करके आप अपने बीज का चयन करें। हम आज मुख्य रूप से बातचीत करेंगे कि हम वेस्ट डीकम्पोजर का उपयोग आलू की फसल में किस प्रकार से करें ताकि आलू का उत्पादन हमारा अच्छा आए।
सबसे पहले आलू की ज़मीन को जहाँ भी आप तैयार कर रहे हैं, उसकी गहरी जुताई करने के बाद उसमें जो नमी आप बनाते हैं या उसको किसी भी माध्यम से आप तैयार करते हैं, तो ज़मीन को तैयार करने से पहले जितनी भी मात्रा में, जितनी अधिक मात्रा में वेस्ट डीकम्पोजर आप उस ज़मीन में पिलाने का काम करेंगे तो बहुत शानदार होगा, बहुत अच्छा होगा। उसका रीज़न क्या है, जो भी फसल के अवशेष आपके उस खेत में पड़े हैं, एक तो सबसे पहले वो जल्दी डिकम्पोज होकर अपना बेहतरीन काम करना शुरू करेंगे, एक बेहतरीन खाद बन के आपकी आने वाली आलू की फसल के लिए उपयोगी होगा। दूसरा, जड़ गलन की जो समस्याएं आपके मोस्टली आलू की जो जड़ वाली जो भी सब्जियां होती हैं उसमें जड़ गलन की सबसे ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा भयंकर समस्या हमारी फसलों में आती हैं। और कभी-कभी तो ऐसा होता है कि पूरी फसल ही चौपट हो जाती है, 60 से 70% फसल में नुकसान हो जाता है। अगर वेस्ट डीकम्पोजर 1000 लीटर से लेकर 2000 लीटर प्रति एकड़ के हिसाब से आप डालने का काम करेंगे तो किसान साथियों, इतना विश्वास मैं आपको दिलाता हूं, अगर पिछली बार आपका जड़ गलन की वजह से 20% नुकसान हुआ या 30% नुकसान हुआ तो वो चौथे हिस्से में आ जाएगा। यानी कहने की बात ये है, अगर 20% भी आपका जड़ गलन की वजह से नुकसान हुआ है, वो अगर आप वेस्ट डीकम्पोजर आधारित अगर आलू की फसल लगाने का काम करेंगे तो वो 5% या 3% पर रह जाएगा। तो इससे एक बहुत बेहतरीन फ़ायदा आपको मिलेगा। वेस्ट डीकम्पोजर पिलाने की सेम कंडीशन आपको काफ़ी वीडियो के माध्यम से पता भी है कि वेस्ट डीकम्पोजर किस तरह से हम खेत में डालें। जब भी आप उस ज़मीन को तैयार करेंगे उसमें उचित नमी आप बनाएंगे। नमी बनाते समय वेस्ट डीकम्पोजर उसमें जितना अधिक दे पाएँ आप उतना देने का काम आप कीजिए। अब दूसरा सवाल हमारे एक किसान साथी ने किया कि सर हमारे वाइट ग्रब की समस्या बहुत ज़्यादा होती है, हम किस तरह से जैविक विधि से इस वाइट ग्रब की समस्या से निदान हम पा सकें। उसके किसान साथियों दो माध्यम हमारे पास हैं। वाइट ग्रब एक सफ़ेद कलर का कीड़ा होता है जिसकी गर्दन काली होती है, उसे हम वाइट ग्रब बोलते हैं। और मुख्य रूप से वो सबसे ज़्यादा नुकसान जो जड़ वाली जो भी हमारी फसलें हैं या जड़ वाली जो भी सब्जियां हैं उनमें सबसे ज़्यादा वो नुकसान करने का काम करता है। वो एक फंगस है, उसको कंट्रोल करने के दो माध्यम हमारे पास हैं। पहला माध्यम, अगर वेस्ट डीकम्पोजर आपने पहले दे रखा है तो थोड़ी सी उसकी मात्रा को बढ़ाकर आप दे सकते हैं। जैसे जहाँ पर 2000 लीटर अगर आपने दिया है तो वहाँ 3000 4000 लीटर आप कंटिन्यू आप हर सिंचाई में करने का आप काम कीजिए, वो बिल्कुल आपको परेशान नहीं करेगी। दूसरा मेटाराइजियम। मेटाराइजियम आप किसी भी कंपनी का ना लेके, किसी भी बायो फर्टिलाइज़र कंपनी का ना ना लेके आप सीधा माइक्रोबायोलॉजी डिपार्टमेंट जो भी आपके पास हैं, जो भी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटियाँ जो बनी हुई हैं, उनके अंदर एक माइक्रोबायोलॉजी डिपार्टमेंट होता है जहाँ पर माइक्रो जो भी माइक्रोज जो भी हमारी सूक्ष्म जिसे जीवाणु बोलते हैं, बैक्टीरिया बोलते हैं, फंगस बोलते हैं, वो सारी चीज़ें वहाँ पर आपको अवेलेबल हो जाएंगी आप बिल्कुल आसानी से।
अगर हम दिल्ली पुस्सा की बात करें तो दिल्ली पुस्सा के अंदर सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी अगर आप जाएंगे तो। अगर वहाँ से आपको मेटाराइजिम मिलता है तो उसका उपयोग आप कर सकते हैं, अन्यथा अगर वेस्ट डीकम्पोजर चार से पाँच हज़ार लीटर अगर देने का आप काम करेंगे तो उसकी भी आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तीसरा, नीम की खली अगर आपके पास हो, जब भी आप फसल लगाएं, कोई भी जड़ वाली फसलें लगाएं, मैं आलू विशेष की बात नहीं कर रहा, कोई भी जड़ वाली फसलें लगाएं, अगर नीम की खली अगर आपके पास हो तो प्रति एकड़ आप कम से कम 20 से 25 किलो नीम की खली डालने का आप काम कीजिए, उससे भी आपकी ज़मीन से संबंधित काफ़ी तरह की फंगस जो हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी। और वेस्ट डीकम्पोजर वैसे फंगस को ख़त्म करने का काम करता है, इसके प्रैक्टिकली उदाहरण हमारे सामने हैं। काफ़ी किसान साथियों ने इसका बार बार, हम हम भी हम तो पिछले साल से काफ़ी साल से अनुभव इसका हमने रखा है, लेकिन काफ़ी किसान साथी इसका उपयोग कर रहे हैं। और पिछले दो साल से हमारे कुछ ऐसे फार्मर भी हैं, चुनिंदा फार्मर जो हैं, वो आलू की फसल वेस्ट डीकम्पोजर आधारित ले रहे हैं। और सबसे विश्वसनीय और सबसे एक अचंभित बात यह है कि पिछली साल हमारे एक किसान साथी हैं डॉक्टर वैभव जी, उन्होंने आलू की फसल पूर्ण रूप से पाँच एकड़ में आलू की फसल उन्होंने लगाई वेस्ट डीकम्पोजर आधारित। आपको विश्वास नहीं होगा कि आलू का जो वज़न था उनका 430 ग्राम से लेकर 480 ग्राम तक आलू की साइज़ उनकी रही है। उन्होंने प्रैक्टिकली उसका वीडियो भी आपने माननीय डॉक्टर श्रीमान किशन कुमार चंद्रा जी के चैनल पर भी देखा होगा। तो उन्होंने काफ़ी अनुभव आलू के अंदर अर्जित किया है वेस्ट डीकम्पोजर आधारित। उन्होंने जो भी न्यूट्रिएंट खेत में डाला वो सारा वेस्ट डीकम्पोजर के अनुसार ही उन्होंने किया। माइक्रो न्यूट्रिएंट बना के डाला, बकरी के मैन्योर को बना के डाला, साथ साथ में जो कीटनाशक के रूप में उन्होंने जो उपयोग किया। इस आलू के दूसरे जो पार्ट आएगा उस पर हम बात भी करेंगे कि आगे आने वाले सर्दी के मौसम में पाले से हम कैसे बचें, उस पर आने वाले रोगों से कैसे बचें। लेकिन आज का जो हमारा मुख्य टॉपिक था कि आलू की ज़मीन को हम तैयार कैसे करें, तो वो मैंने आपको बता दिया कि आलू लगाने से पहले जितनी मात्रा में आप वेस्ट डीकम्पोजर उस खेत में डाल सकें उतना डालने का काम आप कीजिए। दूसरा जो एक वाइट ग्रेब की समस्या जो आपके सामने सबसे ज़्यादा आती थी, उसके तीन ऑप्शन मैंने आपको बता दिए हैं, उनका उपयोग आप कर सकते हैं आलू लगाने से पहले या आलू के समय। उसके बाद जब आलू आप लगाएं उस समय बीज उपचारित की एक सबसे ज़्यादा समस्या हमारे सामने आती है। और कुछ फार्मर ने हमसे पूछा भी कि सर हम आलू के बीज को कितनी देर ट्रीट करें वेस्ट डीकम्पोजर में और उसके बाद उसको हम लगाएं। तो मैं किसान साथियों से निवेदन करना चाहूँगा, अगर जो भी आलू आप लगाना चाहते हैं उन आलू को आधे घंटे तक वेस्ट डीकम्पोजर के घोल में कुछ मात्रा माइक्रोन्यूट्रिएंट की उसमें मिला के अगर वेस्ट डीकम्पोजर में आधे घंटे तक अगर आप छोड़ देंगे तो भी कोई समस्या नहीं है और उसको निकाल के सुखाने के बाद उसको आसानी से आप उसकी बुआई करवा सकते हैं। किसान साथियों, सबसे अच्छी बात यह होगी कि वेस्ट डीकम्पोजर से उपचारित कोई भी आप चीज़ करेंगे, चाहे वो अनाज की बात करें चाहे हम आलू की बात करें, जो अंकुरण आपका रासायनिक में सत्तर से अस्सी परसेंट रहता है। इसमें आपका अंकुरण पौधे का जो जो भी फसल आपकी लगाएंगे उसका जो अंकुरण रहेगा वो सौ परसेंट रहेगा, यानी एक अच्छा फुटाव उसके अंदर आएगा, ग्रोथ होगी उसकी, बहुत बेहतरीन ग्रोथ होगी। जैविक में अगर आप करना चाहते हैं तो रासायनिक की मैं आपको कुछ नहीं बता पाऊँगा। तो जब भी आलू आप लगाएं तो उसको आधे घंटे पौने घंटे तक आप वेस्ट डीकम्पोजर के घोल में आप उसको डुबो कर रखें। उसके बाद सुखाने के बाद आलू की बुआई आप आसानी से करवा दीजिए। और जब भी उसमें पानी लगाएं, जब जब आप सिंचाई करें, हर सिंचाई में वेस्ट डीकम्पोजर डालने का आप काम कीजिए। सबसे अच्छी बात यह होगी, जड़ गलन की जो समस्या आपकी है वो बिल्कुल ख़त्म होगी। और फंगस की वजह से जो पौधे आपके ख़राब हो रहे हैं, जो भी ज़मीन से संबंधित जो भी आपकी फंगस जो आपको परेशान कर रही है, उससे छुटकारा आपको किसान साथियों मिलेगा। इससे आप बेहतरीन उत्पादन आप आलू का ले पाएंगे। आपकी आलू की साइज़ अच्छा होगा, बड़ा होगा, देखने में उसकी जो शाइनिंग आएगी वो बहुत शानदार शाइनिंग आएगी, स्वादिष्ट तो होगा ही होगा उसके साथ साथ, क्योंकि रासायनिक में जो आलू का उपयोग किसान साथी करते हैं, एक तो जल्दी निकालने के बाद गलने की समस्या उसके सामने आती है। और वेस्ट डीकम्पोजर आधारित और जैविक विधि से अगर आलू की फसल आप लेंगे तो उसमें लंबे समय तक आलू को आप स्टोरेज में रख सकते हैं, उससे आपको इस तरह की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। इसके दूसरे पार्ट में किसान साथियों हम बात करेंगे कि किस तरह से आलू की फसल के ऊपर हम माइक्रो न्यूट्रिएंट का उपयोग करें, किस तरह से क्या-क्या न्यूट्रिएंट उसमें डालें और किस तरह से जो आने वाले सर्दी का मौसम है उसमें उस समय में पाले से हम आलू की फसल को किस तरह से हम बचाएं और उस पर आने वाले रोगों से किस तरह से हम छुटकारा पाएं, उस विषय पर इसके अगले पार्ट में हम बात करेंगे। आज का जो हमारा मुख्य रूप से विषय था कि हम आलू के लिए ज़मीन कैसे तैयार करें और किस तरह से आलू का बीज का ट्रीट करें और उसमें एक आने वाली वाइट ग्रब की समस्या से हम किस तरह से निजात करें, इस विषय पर किसान साथियों हमने बातचीत की है। फिर भी अगर किसान साथियों का कोई सवाल हो, कोई जवाब हो, तो कमेंट बॉक्स में जाके वो अपना सवाल बिल्कुल डाल सकते हैं। जैसे ही समय लगेगा तो आपको उचित सलाह हमारी तरफ से जो होगी वो आपको देने का काम हम करेंगे। अगला जो हमारा वीडियो का पार्ट होगा वो गेहूं की बुआई से पहले अपनी ज़मीन को किस तरह से हम तैयार करें ताकि हमें आने वाले समय में जैविक विधि से गेहूं, गेहूं का एक अच्छा उत्पादन हम ले सकें और जैविक खेती करने वाले किसान साथी किन किन किस्मों का चयन करें ताकि उनका उत्पादन बेहतरीन आए, अच्छा आए, उस विषय पर अगले भाग में हम बात करेंगे। और किसान साथियों, एक वीडियो में हर महीने की शुरुआत में एक ऐसा बनाने जा रहा हूं जिस वीडियो में आपको जानकारी ले पाएंगे कि हर माह में, जैसे अब अक्टूबर माह चल रहा है, अक्टूबर माह में हम कौन-कौन सी फसलें लगाएं, लगा सकते हैं, कौन-कौन सी सब्जियां हम लगा सकते हैं, उस विषय पर भी हमें एक वीडियो हर माह अलग से इन्हीं जो भी हमने पार्ट बना रखे हैं इन पार्टों में डालने का काम हम करेंगे। और किसान साथियों, आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कि आपका लगातार सहयोग हमारे साथ बना हुआ है, लगातार कंटिन्यू आपका पूर्ण प्रेम प्यार जो भी है आप भरपूर मात्रा में देने का जो काम कर रहे हैं, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और साथ ही धन्यवाद करता हूं माननीय डॉक्टर श्रीमान किशन कुमार चंद्रा जी का, जिन्होंने एक बेहतरीन उत्पाद हमारे बीच में लाने का काम किया और जिससे आज आप और हम आमने सामने हैं। जो भी हमारे अनुभव होते हैं एक दूसरे को आपस में शेयर करने का हम किसान साथियों काम करते हैं। एक मैं इस वीडियो के लास्ट में एक कुछ टॉपिक मैं आपके बीच में शेयर करना चाहूँगा। काफ़ी किसान साथियों ने बार बार पूछने का काम किया है, जो किसान साथी वेस्ट डीकम्पोजर का उपयोग करते हैं, कि वेस्ट डीकम्पोजर का घोल का जो कलर है वो तरह तरह का आता है, तो जी आपने हमें भेजा था वो वैसा कलर नहीं आया, उसका रीज़न क्या है? किसान साथियों आज मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये देखिए, पहला ये वेस्ट डीकम्पोजर जो हमने है गन्ने के जूस से तैयार किया है, गन्ने के रस से तैयार किया है, और नया जो गुड़ आएगा उससे अगर आप तैयार करेंगे तो उसका कलर ऐसा होगा। दूसरा वेस्ट डीकम्पोजर आप ये देख रहे हैं, जो मीडियम साइज गुड़ है जिसको हम खाने में उपयोग करते हैं, उस गुड़ का ये कलर आता है। तो आप बिल्कुल ध्यान से देख लीजिए। तीसरा कलर जो हमने पुराना गुड़ जो बिल्कुल काला गुड़ आता है उसका उपयोग किया है, उससे ये वेस्ट डीकम्पोजर का कलर आया है। ये देखिए, तो कलर पर आप कभी ना जाइए। उसके अंदर बनने की जो वेस्ट डीकम्पोजर के जो होती है कंडीशन, उसमें झाग का बनना, फर्मेंटेशन का होना, झंझनाहट का होना, वो चीज़ें अगर आपके उसमें वेस्ट डीकम्पोजर में हो रही है तो आपको किसी तरह की चिंता करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। कलर भले ही कैसा ही आए, तीन तीन कलर मैंने आपके सामने प्रस्तुत किए हैं, ये एक ही वेस्ट डीकम्पोजर के तीनों कलर हैं। तो कलर पर बिल्कुल आप कतई ही मत जाइए, आप लगातार कंटिन्यू इसका उपयोग करते रहिए। और मेरा व्हाट्सएप नंबर जो है मैं इस वीडियो के अंदर अंकित कर दूंगा, उससे जो भी आपके सवाल जवाब होंगे उसका हम हर संभव कोशिश करेंगे कि आपके बीच में शेयर करें। तो किसान साथियों इसी के साथ धन्यवाद, नमस्कार, राम राम, जय हिंद।